नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Jobs Today में। दोस्तों आज की वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है उन स्टूडेंटों के लिए जो SSC CPO SI 2020 की यहाँ पे जो इंतजार कर रहे थे वैकेंसी के लिए, और जो दिल्ली पुलिस एसआई के लिए भी इंतजार कर रहे थे, इन पोस्टों के लिए यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है SSC CPO SI की। दोस्तों यहाँ पे पोस्ट नेम बता दूँ, एसआई, जीडी और एएसआई की ये पे वैकेंसी है। ऑनलाइन स्टार्ट जो है वह अप्लाई होना शुरू हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी बिल्कुल ही फ्री है उन कैंडिडेट के लिए जो एससी, एसटी और ऑल फीमेल कैटेगरी हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे टोटल पोस्ट जो है वो पंद्रह सौ चौंसठ आया है दोस्तों, और यहाँ पे बहुत ही अच्छी वैकेंसी है 2020 की SSC CPO SI की तरफ से। दोस्तों इन वैकेंसी के बारे में, इन पोस्ट के बारे में हम आगे चल के विस्तार से बात करेंगे दोस्तों। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर ले, और इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली और भी सारी SSC CPO SI की जो है वीडियो आपको टाइमली मिल सके। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पूरी डिटेल इस वीडियो में। दोस्तों मैं Staff Selection Commission की Official website पे आ चुका हूं और आप यहां पे देख सकते हैं 17 जून 2020 की जो है एक न्यू नोटिफिकेशन आई थी। जैसे कि मैंने बताया ये Sub-Inspector वाली है in Delhi police and central army force की जो है, यानी कि पुलिस की जो है यहाँ पे वह ये नोटिफिकेशन है। और इसके अंदर जाके मैं आपको इसे पूरी डिटेल में बताऊंगा और थोड़ी सी ये वीडियो लॉन्ग हो सकती है क्योंकि इसमें पूरी डिटेल में आपको मैं इसकी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों इसकी ये ऑफिशियल जो है वो नोटिफिकेशन है, वैसे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा हूँ, आप जाके चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे जो है वह sub inspector in Delhi police and central army police force examination 2020 की, जो कि इसमें वैकेंसी जो आई है वो दिल्ली पुलिस के लिए भी आई है और सेंट्रल आर्मी पुलिस फोर्स के अंदर जो भी आती है उन सारे के लिए यहाँ पे वैकेंसी आए हुए हैं इसमें। और यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया पंद्रह सौ चौंसठ पोस्ट पे ये वैकेंसी है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे कि इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है सत्रह छः दो हज़ार बीस से, ठीक है दोस्तों। और लास्ट डेट जो इसकी होगी वह होगी आपकी सोलह सात दो हज़ार बीस। और इसकी जो है वह पेमेंट जो है आप जो Fee Payment करोगे उसकी यहाँ पे लास्ट डेट जो है अठारह सात दो हज़ार बीस है। और यहाँ पे आपकी जो ऑफलाइन अगर चलान के थ्रू आप पेमेंट करते हो तो इसे आपको बीस से आठ दो हज़ार बीस तक जो है वो टाइम दिया गया है, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग को ध्यान रखना है और सारी डिटेल मैं आपको वैसे बता दूंगा किस तरह से क्या होगी। और एग्जामिनेशन के बारे में यहाँ पे भी बताया गया है कि आपकी जो सी बी टी वन होगी, पेपर वन एग्जामिनेशन इसकी वो होगी उनतीस नौ दो हज़ार बीस को, और एक होगी आपकी जो है पाँच दस दो हज़ार बीस को। इन दो डेट में जो है आपकी यानी उनतीस नौ से लेके पाँच दस दो हज़ार बीस तक जो है इसकी वो आपकी एग्जामिनेशन होगी पेपर फर्स्ट की, ठीक है। और सेकंड की यहाँ पे बताया गया है कंप्यूटर जो यहाँ पे बेस्ट टेस्ट होगा सेकंड पेपर की, उसकी यहाँ पे एक तीन दो हज़ार इक्कीस इसकी जो है वो डेट रखी गई है। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी बात करें हम Sub-Inspector की जो आपकी जीडी वाले पोस्ट के लिए है उसकी पे स्केल के बारे में, तो आपकी जो है लेवल सिक्स से जो है यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ सैलरी बनती है और मैक्सिमम आपकी जो है वह यहाँ पे जो एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक आपकी यहाँ पे जो है वह सैलरी बन जाएगी। अब यहाँ पे बात करते हैं जो Executive के लिए है, जो दिल्ली पुलिस के लिए Sub-Inspector वाले में, तो उनमें आपको यहाँ पे सैलरी जो है उसी तरह की देखने को मिलेगी, सेम ही आपकी यहाँ पे सैलरी बनेगी। दोस्तों अब वैकेंसी को लेकर हम लोग बात करते हैं जो कि Sub-Inspector वाली जो पोस्ट है दिल्ली पुलिस में, उसमें मेल कैटेगरी की यहाँ पे देख सकते हैं कि आपकी कितनी वैकेंसी है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज है, यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए भी फॉर्म है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे जो है देख सकते हैं जो जितनी जितनी यहाँ पे जिस डिपार्ट के लिए आई है वो आपको यहाँ पे टोटल वैकेंसी दिख सकती है। टोटल वैकेंसी जो है वह 91 है जो एसआई वाले में दिल्ली पुलिस की। अब फीमेल की बात करें दोस्तों तो इनमें जो है 78 पोस्ट है। अब बात करें दोस्तों Sub-Inspector (GD) जो सेंट्रल आर्मी पुलिस फोर्स है, जो सी ए पी एफ एस की है वैकेंसी, उसमें यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जैसे कि सी आर पी एफ होगी, इसमें इसमें मेल के लिए देख सकते हैं कितनी पोस्ट है, टोटल जो है वह दस सौ चालीस सबसे ज़्यादा इसी में आपकी वैकेंसी है। फीमेल के लिए वह थर्टी टू है। इस तरह हम लोग बी एस एफ में देखें तो मेल के लिए टू थ्री फाइव टू है और फीमेल के लिए यहाँ पे ट्वेल्व पोस्ट रखी गई है, जो कि टोटली यहाँ पे टू फोर्टी फोर जो है वह पोस्ट होती है। इसी तरह अगर हम लोग देखें ITBP की जो मेल कैंडिडेट के लिए जो वैकेंसी है उसमें यहाँ पे आपको थर्टी सिक्स है और फीमेल के लिए सेवन पोस्ट है। टोटल वैकेंसी जो है इसमें फोर्टी थ्री है। उसके बाद सी I S F में देखें मेल कैंडिडेट में दोस्तों तो इसमें अठारह आपकी जो है पोस्ट है और फीमेल के लिए टू पोस्ट है, ट्वेंटी पोस्ट टोटल इसमें है। और SSB वाले में अगर देखें दोस्तों तो SSB में आपकी सबसे कम पोस्ट है जो कि आपको सिक्सटीन पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगी। ठीक है दोस्तों, और इसी तरह से आप लोग टोटली यहाँ पे देख सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया है यहाँ पे जो है एक्स सर्विस मैन के लिए भी कई सारी पोस्टें हैं, तो आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों अब एज लिमिट के बारे में हम लोग जानें तो कोई भी कैंडिडेट इसे अप्लाई कर सकते हैं। जो कैंडिडेट टू जो ट्वेंटी प्लस हो और ट्वेंटी फाइव के बीच में हो, ये जनरल कैटेगरी के लिए एज है। ठीक है दोस्तों, और इसे अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भी देख सकते हैं। अगर two one nineteen ninety six से जो अगर आपकी ऊपर डेट ऑफ बर्थ हो और वन वन टू थाउजेंड वन से जो है यहाँ पे अगर नीचे आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। ये जो है जनरल कैटेगरी के लिए है। अगर आप एस सी एस टी या ओ बी सी में हैं तो आपको कैटेगरी से रिगार्डिंग जो है यहाँ पे आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगी। अगर आप एस सी एस सी या एस सी एस टी में हैं तो आपको पाँच साल की यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगी। ओ बी सी से है तो आपको तीन साल की यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल जाएगी। अगर एक्स सर्विसमैन है तो आपको यहाँ पे तीन साल की जो है वो छूट दी जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में दोस्तों, तो जिन स्टूडेंटों ने ग्रेजुएशन पास करा है, ठीक है दोस्तों, जिसने बैचलर डिग्री प्राप्त कर लिया है या वो एक एक दो हज़ार इक्कीस तक जो उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, किसी भी वो यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। और यहाँ पे जितने भी पोस्टों के लिए है वैकेंसी उसमें सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन वाले ही भर सकते हैं, या उससे ज़्यादा भी अगर आपके पास क्वालिफिकेशन तभी आप उसे भर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक जो है वह रूल रखा गया है जो दिल्ली पुलिस के लिए यानी कि दिल्ली एसआई के लिए अगर जो भी कैंडिडेट भरेंगे उनके पास यहाँ पे जो है वह क्वालिफिकेशन के तौर पे एक तो उनका जो बैचलर डिग्री है वो होना अनिवार्य है, और उसके बाद जो है वह एल एम भी, ठीक है दोस्तों, एल एम भी जो है व्हीकल लाइसेंस उनके पास होना आवश्यक है, तभी वो इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं दिल्ली एसआई वाले में। और बाकी जितने भी पोस्ट हैं उनमें अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन है यानी बैचलर डिग्री है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर बात करें एप्लीकेशन फ़ी के बारे में तो दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ है सिर्फ उन कैंडिडेट के लिए जो यू आर यानी कि जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, वो भी मेल कैंडिडेट के लिए। बाकी जितने भी फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पे बिल्कुल ही फ्री होने वाली है। और एससी एसटी के जितने भी कैंडिडेट होने वाले मेल फीमेल उनके लिए भी यहाँ पे जो है फ्री में वो अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए किसी भी तरह की एप्लीकेशन जो है चार्ज नहीं रखी गई है। ये ध्यान रखिएगा। इसे आप जो ऑनलाइन मोड से जो है वह आप पेमेंट कर सकते हैं या बैंकिंग जो एसबीआई का बैंक चलान है उसके थ्रू भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, पेमेंट फ़ी कर सकते हैं। दोस्तों अब आप लोग के मन में ये सवाल उठता होगा कि इसकी जो है वो सेंटर कहाँ होगी यानी एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आपको उसी स्टेट के जो है वो राजधानी में जो है वो सेंटर दी जाएगी या ऐसे स्टेट में दिया जाएगा, ऐसे डिस्ट्रिक्ट में दिया जाएगा जो आपको एसएससी की ज़्यादा सेंटर वहाँ पे पड़ती है। जैसे हम बात करें पहले सेंट्रल रीजन की, जो कि जिसमें आते हैं बिहार और उत्तर प्रदेश स्टेट। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ सबसे पहले बिहार की, तो बिहार में जो है वह भागलपुर, उसके बाद मुजफ्फरपुर, पटना, उसके बाद जो है यहाँ पे बात करें आगरा, बरेली, उसके बाद गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ जो प्रयागराज है वहाँ पे, उसके बाद वाराणसी। ये यूपी और यहाँ पे बिहार के बारे में थी। अब ईस्टर्न रीजन की बात आते तो ईस्टर्न रीजन में जो है वह अंडमान जो निकोबार द्वीप समूह है वहाँ पे आते हैं, झारखंड आती है, उड़ीसा, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल। यहाँ पे आपको बता दूँ पोर्ट ब्लेयर जो है वह अंडमान निकोबार की जो है सेंटर पड़ेगी, रांची जो है वो झारखंड की और भुवनेश्वर जो है उड़ीसा की, कोलकाता वेस्ट बंगाल की यहाँ पे सेंटर होगी। अब बात करें यहाँ पे के के आर की, तो यहाँ पे देख सकते हैं उसी तरह से सारे का रहेगा। और नॉर्थर्न रीजन की बता दूँ तो नॉर्थर्न रीजन में जो है यहाँ पे आपकी दिल्ली, राजस्थान और उत्तराखंड आती है। दिल्ली की तो दिल्ली एनसीआर में आपकी हो जाएगी, और राजस्थान की बात करें तो अजमेर, उसके बाद यहाँ पे जो है अलवर, उसके बाद यहाँ पे बीकानेर, जयपुर, जोधपुर और कोटा, इन जगहों पे होगी। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो उदयपुर है वहाँ भी आपकी होगी, सीकर, उसके बाद देहरादून, इस तरह से यहाँ पे इस तरह को आ, आपका जो है वह आपकी एग्जामिनेशन सेंटर होगी। अपने स्टेट के जो है वह जो भी आपका स्टेट होगा वहाँ पे आपका होगा ही सेंटर। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे इसमें जो आपकी फिजिकल जो एबिलिटी है उसके बारे में, जो यहाँ पे आपका स्टैंडर्ड रखा गया है। दोस्तों अगर बात करें SSC CPO की, इसमें फिजिकल एबिलिटी जो है सबसे पहले मेल के लिए यहाँ पे बात करने जा रहे हैं जो कि जनरल, ओबीसी और एससी के लिए है। इनका जो है वह एक ही तरह का जो यहाँ पे फिजिकल एबिलिटी होना चाहिए। सबसे पहले बात करें अगर तो हाइट जो है, फिर से मैं आपको बता दूं, कैटेगरी जो है जनरल, ओबीसी और एससी की मेल कैंडिडेट के लिए है। हाइट की सबसे पहले बात करें तो एक सौ जो सत्तर सेंटीमीटर है वो होना अनिवार्य है। चेस्ट की बात करें तो 85 जो है यानी 85 सेंटीमीटर आपका होना अनिवार्य है। उसके बाद यहाँ पे रेस्ट टाइम दिया गया है जो आपका होगा वो यहाँ पे देख सकते हैं कि मांगा जो गया है आपका कि रेस्ट टाइम आपका होना चाहिए 100 मीटर का, जो कि आपको टाइम दिया गया है 16 सेकेंड, ठीक है। 16 सेकेंड में आपको 100 मीटर की दौड़ लगानी पड़ेगी, ये रेस्ट टाइम है। लॉन्ग जंप इसमें रखा गया है 3.65 मीटर का लॉन्ग जंप है। हाई जंप 1.2 मीटर का है, ठीक है दोस्तों। इस तरह से आप लोग इसे ध्यान में रखिएगा। शूटअप जो है वह यहाँ पे कहा गया है 4.5 मीटर का होना अनिवार्य होगा यहाँ पे। और यहाँ पे देख सकते हैं कहा गया है कि चांसेस जो है वह 3 टाइम दिया जाएगा इन सभी के लिए आपको, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों जो यहाँ पे SSC CPO का जो है वह मेल के लिए जो कैंडिडेट हैं और उनका जो है वह एसटी का है कैटेगरी, यहाँ पे एसटी मैं बता दूँ आपको, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले अगर बात करें हाइट की तो एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, तो अप्लाई कर सकते हैं। चेस्ट आपकी जो है 77 से लेके 82 तक यहाँ पे होना अनिवार्य है। रेस 100 मीटर आपको टाइम 16 सेकेंड दिया जाएगा। लॉन्ग जंप तीन दशमलव छः पाँच मीटर, हाई जंप यहाँ पे एक दशमलव दो मीटर और शूट अप जो है चार दशमलव पाँच मीटर, आपको यह चांस 3 दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं जो जनरल और ओबीसी और एससी के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए दोस्तों, तो यहाँ पे उनके लिए भी जो है वह हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखा गया है। चेस्ट उनका नहीं लिया जाएगा। रेस 100 मीटर 18 सेकेंड का टाइम दिया जाएगा। लॉन्ग जंप यहाँ पे 2.7 मीटर रखा जाएगा। हाई जंप 0.9 मीटर होगा। शूटअप जो है इनका नहीं होगा और इनको भी चांस 3 दिया जाएगा, ठीक है। तो 3 चांसेस दिए जाएंगे इन सभी के लिए। नेक्स्ट जो है दोस्तों हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं SSC CPO का जो फिजिकल एबिलिटी है वो फीमेल एसटी के लिए यहाँ पे बात करते हैं। हाइट इनकी एक सौ चौवन सेंटीमीटर होगी। चेस्ट जो इनका नहीं लिया जाएगा। रेस 100 मीटर का टाइम 18 सेकेंड दिया ही जाएगा। लॉन्ग जंप दो दशमलव सात मीटर होगा। हाई जंप जीरो दशमलव नौ मीटर। शूटअप इनका नहीं होगा। चांस भी इनको 3 चांस दिया जाएगा। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचानी थी। दोस्तों इस यूट्यूब चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि SSC CPO का अभी हाल ही में जितने भी जानकारी हमें मिली है हम आप तक उनसे पहुंचाने वाले हैं। इसकी सिलेबस के बारे में मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।